9, यह पर हमें integral निकालना देखे दिया है, sin x into में root under 1 plus cos 2x, ठीक है नजी, चली इसको देखते हैं, चली तो एक काम करते हैं, हम लोग फॉर्मला देखे हुए है, कि 1 plus cos 2x जो होता है, तो equal होता है 2 cos square x, होता है नजी, तो एक काम करते हैं हम पर, sin x और into में यहां पर आ root under 2 cos square x dx, अब इसके बाद देखे हम लोग क्या करते हैं, यहां से root से बाद करते हैं, तो root 2 तो root में ही रहेगा, sin x और यह cos root से बाहर निकल जाएगा, ठीक है नजी, अब इसके बाद देखे, हम लोग इसमें, अगर एक काम करें, तो यहां पर हम लोग एक काम कर सकते हैं, 2 2 से divide कर देते हैं, और 2 से multiply कर देते हैं, ठीक है नजी, इतना तो कर सकते हैं, ऐसा, यह इसे 1 by root 2 सकते हैं, काट कर, यह हो जाएगा, आपका sin 2x, तो sin का difference, sin का integral आप जानते हैं, माइनस का cos होता है, तो माइनस का cos 2x, और 2x का 2 आजाएगा, डिवाइड में, derivative प्लस से, जान माइनस का 1 by 2 root 2 cos 2x plus 80, चलते हैं, नेक्स कोर्चर पे, नेक्स कोर्चर नेक्स कोर्चर नेक्स